हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल ease my investment में। बीसीजी यानी ब्राइटकॉम ग्रुप के क्वार्टर वन के रिजल्ट्स आए हैं फ्रेंड्स, उसके बारे में बात करेंगे। जिस तरह के चाल ये स्टॉक दिखाता है, काफ़ी सारे एनालिस्ट कहने लगे हैं बीच में कि ये एक पैनी स्टॉक है, भंगार स्टॉक है और यहाँ पर सिर्फ ऑपरेटर एक्टिव है। हालांकि रिजल्ट्स को देख के ऐसा नहीं लगता है, रिजल्ट्स हर फ्रंट पे ठीक लग रहे हैं। Q N Q Y on Y basis पे कंपनी लगातार अच्छे रिजल्ट्स दिखा रही है, पर स्टॉक में फिर भी करेक्शन देखने को मिल रही है। तो क्या क्यू वन रिजल्ट्स के बाद में यहाँ पर तेज़ी बनेगी, इस बारे में इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। फ्रेंड्स, आज आज़ादी का अमृत महोत्सव हम पिछहत्तरवां जो है इंडिपेंडेंस डे सेलिब्रेट कर रहे हैं। मैं अपने सभी व्यूअर्स, सभी इन्वेस्टर्स को इंडिपेंडेंस डे की बहुत बहुत बधाई देता हूँ। फ्रेंड्स, दिग्गज इन्वेस्टर्स बिग बुल rakesh jhunjhunwala अब हमारे बीच नहीं रहे हैं। कल ये दुखद खबर हमें मिली है। rakesh jhunjhunwala सभी इन्वेस्टर्स एंड एनालिस्ट के लिए एक जो है इंस्पिरेशन थे। उनका नाम ही सफलता की गारंटी मानी जाती थी स्टॉक मार्केट में। मैं अपने चैनल के माध्यम से लीजेंड rakesh jhunjhunwala को जो है श्रद्धांजलि देना चाहता हूँ। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में बीसीजी के बारे में हम बात कर रहे हैं। एक्सट्रीम वॉलेटाइल शेयर है। हालांकि कंपनी बारह तेरह हज़ार करोड़ की मार्केट कैपिटल वाली कंपनी है, पर मूवमेंट पूरी तरह से एक पैनी स्टॉक जैसा है और रिजल्ट्स में भी काफ़ी फ्लक्चुएशन है। तो हम बात करते हैं कि क्वार्टर वन के रिजल्ट्स कैसे आए हैं और आगे से स्टॉक की चाल कैसे रह सकती है। फ्रेंड्स, रिजल्ट्स हर फ्रंट पे बढ़िया है। रेवेन्यू लगभग पंद्रह सौ करोड़ के आसपास आया है, जो वाई ऑन वाई बेसिस पे लगभग ढाई गुना और surprisingly Q N Q basis पे, क्योंकि क्वार्टरली पिछले क्वार्टर में भी रिजल्ट्स ठीक आए थे, दस पंद्रह परसेंट की ग्रोथ देखने को मिली है। चार सौ इकसठ करोड़ का पैट आया है, जो पिछले साल के कंपैरिजन में लगभग चार गुने से भी ज़्यादा है और क्यू एन क्यू बेसिस पे भी तीस परसेंट के आसपास की जंप देखने को मिली है, पैंतीस परसेंट के आसपास की। कंपनी ने एक रुपये सैंतीस पैसे के आसपास का ईपीएस क्लॉक किया है। रेवेन्यू एक सौ छब्बीस परसेंट बढ़ा है और पैट एक सौ बासठ परसेंट। एबिट के फ्रंट पर भी रिजल्ट्स बढ़िया हैं। कुछ कमेंट्री भी जो है कंपनी की आई है कि कंपनी ने जो है छः नई एड एजेंसीज ऐड करी हैं, चौदह न्यू डायरेक्ट एडवर्टाइजर ऐड किए हैं, बारह नई न्यूज़पेपर रिलेशनशिप जो इनका लोकल न्यूज़ प्लेटफॉर्म है लोकल एक्सचेंज उसके लिए। यहाँ पर जो है फ्रेंड्स मैनेजमेंट काफ़ी कॉन्फिडेंट है। हालांकि कमेंट्री में ऐसा कुछ एक्सेप्शन नहीं था जो यहाँ पर डिस्कस किया जाए, पर रिजल्ट्स अच्छे थे, हर फ्रंट पे बढ़िया थे। और पर मार्केट को में जिस तरह का पिछले क्वार्टर में रिजल्ट्स अच्छा है, तो जिस तरह का मूवमेंट इस स्टॉक में आ रहा है वहाँ पर फ्रेंड्स इन्वेस्टर की चिंताएं बहुत बढ़ गई हैं। अगर मैं एडजस्टेड बेसिस पे देखूं बोनस शेयर के बाद में तो एक सौ बीस तेईस रुपये के आसपास का स्टॉक ने हाई बनाया था, छत्तीस रुपये के आसपास की क्लोजिंग है, लगभग सत्तर परसेंट के आसपास की करेक्शन आ चुकी है।
तो वाकई में ही चिंता का विषय है। फ्रेंड्स, यहाँ पर मेरे को लगता है कि वॉलेटिलिटी जो स्टॉक में है वो आने वाले टाइम में देखने को मिलेगी। दोनों तरफ की मैं बात कर रहा हूँ, स्टॉक अच्छे रिजल्ट से आए हैं, हो सकता है कुछ सेशन थोड़ा ऊपर के ले, लेवल लगातार दिखाया, उसके बाद करेक्शन देख के नीचे के लेवल देखने को मिले। ये स्टॉक में वॉलेटिलिटी सिर्फ प्राइस में नहीं है, रिजल्ट्स में भी है। अगर आठ दस क्वार्टर के रिजल्ट देखोगे तो पिछले तीन चार क्वार्टर में रिजल्ट्स एक्सेप्शनली अच्छा हैं, उससे पहले Y on Y Q N Q basis पे फ्लैट ग्रोथ थी कंपनी में। तो फ्रेंड्स, इस कंसिस्टेंसी के साथ आगे कंपनी परफॉर्म कर पाएगी या नहीं, वो एक इन्वेस्टर्स के लिए चिंता का विषय है, जो कहीं ना कहीं शेयर्स के प्राइस में भी झलक रहा है। हम यहाँ पर ये कैलकुलेट नहीं कर सकते कि एक रुपये तीस पैसे का ईपीएस दिया है तो पूरे साल में कंपनी पाँच साढ़े पाँच रुपये का ईपीएस कर देगी और ये टीटीएम बेसिस पे आठ या नौ के पी पे ट्रेड कर रही है। एक तरह से वो कैलकुलेशन सही है, पर ये कंपनी आने वाले समय में निगेटिवली सरप्राइज भी कर सकती है रिजल्ट्स के फ्रंट पे, और यही कारण है कि मार्केट उसको इस तरह का पी है जो पीई रेट है वो नहीं दे रहा है। तो फ्रेंड्स, मेरा ऐसा मानना है कि रिजल्ट्स अच्छे हैं, पर इस तरह के स्टॉक्स में आप बड़ी क्वांटिटी खरीदने से बचें। जो रिस्क टेकर हैं, हाई वॉलेटाइल और हाई मूवमेंट इस तरह के शेयर्स में पैसा लगाते हैं, वो बने रह सकते हैं अपने रिस्क एपेटाइट के हिसाब से। बहुत बड़ी क्वांटिटी खरीदने के लिए बचें। फिलहाल अगर मैं वन लाइन में रिव्यू करूं तो रिजल्ट्स बढ़िया और रिजल्ट्स के बेसिस पे स्टॉक में पॉजिटिव मूवमेंट देखने को मिलना चाहिए। मार्केट और आगे देखेगी क्वार्टरली रिजल्ट्स किस तरह से आते हैं, पर फिलहाल के बेसिस पे रिजल्ट्स जो है कल मार्केट खुलेगी तो शेयर में अच्छी तेज़ी देखने को मिलनी चाहिए। मेरा मानना है इन रिजल्ट्स के बेसिस पे पाँच परसेंट का सर्किट है, हो सकता है अगले दो तीन चार सेशन स्टॉक में आपको सर्किट देखने को मिले, पर कंसिस्टेंसी के साथ कंपनी इस तरह परफॉर्म कर पाती है या नहीं, ये देखने वाली बात होगी। फिलहाल अगर आप इस स्टॉक में हैं तो बने रह सकते हैं, कुछ भी ऐसा नहीं है जिसकी वजह से इन लेवल से कोई बहुत बड़ी सेलिंग आए। तो फ्रेंड्स, ये रिजल्ट्स स्टॉक के लिए पॉजिटिव होने चाहिए और मुझे लगता है कि पॉजिटिव नोट पर ही ओपनिंग होनी चाहिए। मार्केट पर रिजल्ट्स का इम्पैक्ट, इस शेयर्स पर इस रिजल्ट का इम्पैक्ट काफ़ी पॉजिटिव हमें देखने को मिलेगा। फर्दर आपकी कोई भी क्वेरी इस वीडियो को लेकर हो, feel free to ask me in the comment section. Video पसंद आई है लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। आपके अपने यूट्यूब चैनल ease my investment को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.